ना तो वक्त एकसा रहता है ना रंग रूप ये बात हर इंसान मानता है सालों से वॉलिपृड स्टाल दर्सकों के दिलों पर राज कर रहे हैं इस दोरान हर एक्टर का लुप और स्टाइल समय के साथ साथ बदलता रहा है ऐसे ही 90's के दसक की कई एक्टरस रही हैं जिनका लुप पहले से काफी बदल चुका है जब इन एक्टरस की पहले फिल्म आई थी तब वो आज से काफी अलग दिखती थी आज की इस वीडियो में हम आपको 90's के दसक की उन्हीं एक्टरस के बारे में बतानी जा रहे हैं काजोल बेहत खुपसूरत और पहले से काफी अलग दिखती हैं नमबर टो पर है माधुली दिख्षिद वॉलिवूड की धगदा गल माधुली दिख्षिद जिन्होंने ना सिर्फ अपने अदाकारी से बलकि अपने डान से भी फ्रेंस को अपना दिवाना बनाया उन्होंने साल 1984 माई फिल्म अबोस से बॉलिवूड में डेव किया था तब से अब तक माधुली के लोक में जमीन आसमान का फर्क है नमबर तीन पर है एस्वर्य राय अपने खुपसूरती के लिए मसूर एस्वर्य राय बच्चों निस साल 1997 में अपनी तमिल फिल्प एरुवर से डेव्य किया था जिसके बाद एस्वर्य ने कभी पीछे मोड कर नहीं देखा साल 1994 में मिस वल्ड का खिताब जीतने वाली एस्वर्य आज भी बहत खुपसूरत नजराती है नमबर चार पर है रवीना टंडन 90 के दसक की एक और महसूर एक्टरस रवीना टंडन ने अपने फिल्म करियर में कई सांदार फिल्मों में काम किया इन्होंने साल 1991 में फिल्म पत्थर के फूल से अपने वाली वोड करियर की सुरूरत की थी आज भी रवीना बहत हसीन दिखाई देती है दोस्तो इन एक्टरसों में से आग की सबसे फेवरिट एक्टरस कौन है आप उसका नाम हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें